ये बाल हमने धूप में सफ़ेद नहीं किए, ये तो हम अपनी आने वाली जनरेशन को बोल ही नहीं पाएंगे क्योंकि हमने तो वर्क फ्रॉम होम करते करते घर में ही सफ़ेद कर दिए, है ना। लेकिन अगर आप Premature grey hair से जूझ रहे हैं तो I promise you, आज जो मैं आपके साथ एप्लीकेशन, क्या-क्या खाना है, क्या-क्या लगाना है, क्या-क्या यूज करना है, सारी डायमेंशन शेयर कर रही हूँ। और अगर आपने व्रत लेके, संकल्प लेके इसको एज इट इज फॉलो कर लिया तो बल्ले बल्ले डेफिनेटली गाएंगे जुल्फ घनेरी शाम है क्या। ऐसे तो घने के लिए होगा, सॉरी, पर इट्स ओके, आपके लिए भी गा सकते हैं। आइए जानते हैं what all needs to be done. Hi my beautiful people, किस किसने लास्ट वाला हाइड्रा फेशियल अपने लिए ट्राई किया नीचे लिखकर बताइए, और कैसा रहा आपका रिजल्ट। मैं तो उस दिन से इतना खुश हूँ ना, ऐसा लग रहा है जैसे मॉइस्चराइजेशन की जरूरत ही नहीं है। I am super happy and shout out to all those people जिन्होंने उसी दिन उसी समय ट्राई करके और मुझे बताया कि ये देखिए दीदी कमाल हो गया। Lots and lots of love. मैं ऐसे ही बहुत सारी चीज़ें आपके लिए लेकर आती रहूंगी, बस आप ऐसे ही टाइमली आया जाया कीजिए और ऐसे ही जितने ब्यूटीफुल कमेंट्स आप अभी, अभी लिख रहे हैं ना, बस ऐसे ही करते रहा कीजिए। स्वागत है आप सभी का इस चैनल पर, जहां पर मैं बेहतरीन Remedy शेयर कर रही हूं और मेरा पूरा परिवार एंजॉय कर रहा है, including me, and we are all very happy. तो जल्दी से कंसिडर कीजिए लाल बटन को दबाना ताकि आप भी परिवार का हिस्सा हो जाएं। तो जल्दी से शुरू करते हैं कि क्या-क्या चीजें आपको सीरियसली खानी है और लगानी है। सबसे पहली चीज जो यहाँ पर आपको करनी है वो है एक पैन लेना है और इसमें दो मोस्ट इंपॉर्टेंट सीड्स लेने हैं जिनमें बहुत बहुत ताकत है। मतलब मैं इनके बारे में बोलना शुरू करूंगी ना तो ये वीडियो क्या, मतलब मैं दो वीडियो और बना दूं वो भी कम पड़ेंगी। सबसे पहले बीज हैं कलौंजी के बीज, यानी कि नाइजेला सीड्स। ये इतने ताकतवर है ना, मतलब ये अकेले इस चीज को सॉल्व कर सकते हैं। अब इससे ज्यादा इसकी तारीफ क्या करूं। एक पैन में लेके आप इसको रोस्ट कर लीजिए, जब तक ये पटपट आवाज ना करने लगे, इसमें से हल्का हल्का धुआं ना आने लगे, तब तक आप इसको मीडियम फ्लेम पर अच्छे से ड्राई रोस्ट कीजिए और उसके बाद आप इसको एक अलग से कंटेनर में ले लीजिए। डन। ज्यादा देर मत कीजिएगा, ज्यादा धुआं मत निकालिएगा क्योंकि ये ऑलरेडी काले रंग के हैं तो पता ही नहीं चलेगा कि जल गए। So please be very very careful और हल्का हल्का ड्राई रोस्ट ही कीजिएगा। डन। इसके बाद आपको लेना है सेकेंड मोस्ट इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट जो कि है ब्लैक सेसमे सीड्स, यानी कि काले तिल के बीज। बहुत सारे लोग बोलेंगे अरे दोनों सेम ही तो हैं, दोनों सेम नहीं है और इनका जो डिफरेंस है इसको समझने के लिए I would say कि आप दोनों एक साथ लेकर आइए और फिर उनको स्टडी कीजिए, आपको समझ में आ जाएगा कि जो तिल के तेल, अ, तिल के बीज होते हैं वो हल्के से शाइनी होते हैं और कलौंजी के बीज बिल्कुल डार्क होते हैं लेकिन थोड़े से मैट होते हैं। इसको भी आप अच्छे से ड्राई रोस्ट कर लेंगे एक पैन में, बहुत जल्दी तिल का जो, अ, दाने होते हैं वो ड्राई रोस्ट हो जाते हैं। इसको भी आप उसी प्लेट में ले लीजिए और ठंडा होने दीजिए।
जब ये ठंडा हो जाए, आप इसको एक ग्राइंडिंग जार में लेंगे और अच्छे से ग्राइंड करके एक पाउडर बना लेंगे। तो दो पावरफुल ब्लैक सीड्स को ड्राई रोस्ट करके ग्राइंड करने के बाद इस प्रकार का एक पाउडर आपको अचीव होता है, जो कि अपना ऑयल सिक्रीट करने की वजह से इस प्रकार से बंधने लगता है। इसको आप अच्छे से एक्सट्रैक्ट करके एक बोल में ले लेंगे। ये मैंने जो सीड्स लिए थे टू टेबल स्पून ईच लिए थे, तब इतना सारा पाउडर आपको अचीव हुआ है। ये पूरा पाउडर हमें इस्तेमाल नहीं करना है, इसको हम इस्तेमाल करेंगे 50-50%, यानी कि आधा जो पार्ट है इसका हम यूज करेंगे खाने के लिए और आधा पार्ट हम यूज करेंगे हमारा मास्क प्रिपेयर करने के लिए। दोनों की प्रिपरेशन और एप्लीकेशन को ध्यान से समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, इसीलिए प्लीज बने रहिए। सबसे पहले हम प्रिपेयर कर रहे हैं खाने के लिए पाउडर, क्योंकि जिस भी चीज का हम टॉपिकल एप्लीकेशन करते हैं, अगर शरीर के अंदर उसकी डेफिशिएंसी है तो वो एक बार के लिए तो आपको एक्सटर्नल एप्लीकेशन दिखा देगा कि भाई वाह देखिए क्या रिजल्ट्स आए हैं, लेकिन इन द लॉन्ग रन वो आपको अच्छे रिजल्ट्स नहीं देते हैं। तो क्या करना है, हमें खाना भी है ताकि अंदर से भी वो न्यूट्रिएंट्स शरीर को मिलते रहें और टॉपिकली भी हम लगाने वाले हैं, राइट। तो सबसे पहले आपको एक बोल लेना है और इसमें आधा यही you know black seed mix जो हमने बनाया है, ये आधा पाउडर ले लेना है। इसमें आपको लेना है दो बड़े चम्मच आंवला पाउडर। कुछ बताएं इसके बारे में आपको या फिर आप हमें बता देंगे अब? I am pretty sure मेरी फैमिली रेडी है बताने के लिए कि भाई आंवला powder, zillions of nutrients, zillions of nutrients जो कि आपकी स्किन के लिए, आपके बालों के लिए, आपकी ओवरऑल हेल्थ के लिए कमाल कर सकते हैं। नंबर टू आपको यहां पर लेना है भृंगराज पाउडर। ये दोनों ही एडिबल ग्रेड के पाउडर हैं, वो वाला मत लगा लेना जो you know सिर्फ एक्सटर्नल एप्लीकेशन वाले होते हैं। एडिबल ग्रेड के पाउडर्स को सर्च कीजिए और दो बड़े चम्मच भृंगराज पाउडर यहाँ पर ले लीजिए। भृंगराज का नाम ही बता रहा है कि बालों का राजा है ये। ये आपके बालों को काला रंग देने के लिए अकेला सक्षम है, राजा। ये मैंने कहा ना, इसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो मैं कर चुकी हूँ, वो भी आप चेकआउट कर सकते हैं। तो भृंगराज भी यहाँ पर आपको इंटरनली सशक्त करता है कि आपका जो शरीर है वो जो पिगमेंट है आपके बालों का, उसको दोबारा से प्रोसेस कर सके। इसके बाद आपको इसमें लेने हैं दो ड्राइड लीव्स, जो कि होने वाले हैं करी लीव्स, यानी कि कड़ी पत्ता। ये मेरे पास करी लीव जो थे, मैंने हैंडफुल ऑफ करी लीव्स यहाँ पर लिया है। आप चाहें तो रेशो कम ज़्यादा कर सकते हैं, एब्सोल्युटली नो प्रॉब्लम, ठीक है। इसके बाद मैंने इसमें बहुत ही थोड़ा सा, एक बड़े चम्मच के बराबर बेजल लीव्स लिए हैं, ड्राइड बेजल लीव्स, क्योंकि मेरे पास थे और इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा होता है, खुशबू काफ़ी अच्छी होती है, सिर्फ इसीलिए लिया है। नहीं है तो त्याग दीजिए, तुलसी के पत्ते ले लीजिए, वो भी इतना ही कमाल का काम करेंगे। डन। तो इन सभी चीज़ों को आप अच्छे से मिक्स कर लीजिए। इसमें ऑयल कंपोनेंट है, इसमें ड्राइड पाउडर है, इसमें ड्राइड लीव्स हैं।
जो कमाल ये करेंगे ना अंदर जाके, वो तो आपको मतलब एक दो हफ्ते में ही दिख जाएगा कि भाई हाँ कुछ तो हो रहा है। इसको आप अच्छे से कंटेनर में पलट लीजिए। अगर वो एयर टाइट हो तो बहुत ही बढ़िया। अगर हम बात करें कि इसका कंजम्पशन आपको कैसे करना है, तो इसको आप रात को एक ग्लास में एक चम्मच ले लीजिए, एक भी नहीं बल्कि आधा चम्मच, आधा चम्मच ले लीजिए, हाफ टेबल स्पून, और इसमें पीने का पानी डाल के इसको आप ढककर ओवरनाइट के लिए रहने दीजिए। जो ड्राइड लीव्स हैं, जो ड्राइड पाउडर्स हैं, वो सारी चीज़ें पानी में रिलीज कर देंगे। नेक्स्ट डे मॉर्निंग आप देखेंगे सब कुछ सेटल हो रखा है। आप चाहें तो छान लीजिए, बेहतर होगा छान लें क्योंकि वो छोटे छोटे माइन्यूट पार्टिकल्स नहीं आएंगे। छान के आप इसमें चाहें तो शहद मिला लीजिए और आराम से अपना मॉर्निंग ड्रिंक एंजॉय कीजिए, जो कि स्पेशली आपके बालों के लिए है, आपके बालों के पिगमेंट के लिए है और आपको बेहतरीन रिजल्ट्स देगा। इसका seven empty stomach first thing in the morning अगर आप कर सकें तो नथिंग लाइक इट, हेल्थ के लिए भी और बालों के लिए भी। तो प्रेरणा दी के इतने बड़े लेक्चर के बाद हमें ये तो समझ में आ गया है कि हमें एक्सरसाइज करनी है ताकि ब्लड का सर्कुलेशन मिले, हमें इस, अ, पावर पोशन का भी, अ, सेवन करना है ताकि इंटरनल बॉडी में सारे के सारे न्यूट्रिएंट्स रहें और वो खुश रहे और जो एक्सटर्नल एप्लीकेशन हम कर रहे हैं उसका काम ज़्यादा थोड़ा सा फास्ट कर सके। डन। अब हम करते हैं एक्सटर्नल एप्लीकेशन की बात। हमने जो, अ, ब्लैक सीड्स का पाउडर बनाया था वो आधा छोड़ दिया था, उसी आधे पाउडर को आपको यहाँ पर लेना है और इसमें आपको लेना है एक बड़ा चम्मच आंवला पाउडर, एक बड़ा चम्मच भृंगराज पाउडर। अब आप देख रहे हैं हमने क्या किया, जिसका सेवन हम कर रहे हैं हम उसी का एप्लीकेशन कर रहे हैं, अंदर से भी बाहर से भी दोनों तरफ से काम हो रहा है, तो आपको बेहतरीन रिजल्ट्स मिलने से कौन रोकेगा, आप बताइए। इसके बाद आपको इसमें लेना है एक बड़ा चम्मच मुल्तानी मिट्टी, ठीक है। देखिए मुल्तानी मिट्टी यहाँ पर इसलिए इस्तेमाल हो रही है क्योंकि एक Natural शैम्पू का काम करने वाली है, जो कि इतने प्रेम से आपके बालों से इस मास्क को निकाल देता है ना कि आपको पता भी नहीं चलता। मुल्तानी मिट्टी चिकनी होती है और जैसे ही आप पानी धो-, पानी से बालों को धोते हैं ना, वो सारी चीज़ें बाहर बहा देती है और आपके बाल बिल्कुल क्लीन हो जाते हैं। बहुत सारे लोग, कुछ को तो मैं पर्सनली जानती हूँ, जो सिर्फ मुल्तानी मिट्टी का इस्तेमाल करते हैं अपने बालों को धोने के लिए और उनकी एज अप्रॉक्सीमेटली 65 प्लस है और आज भी उनके बाल ब्लैक हैं। बिलीव मी 70-80% से ज़्यादा बाल उनके ब्लैक ही हैं। अब आप समझ रहे हैं कि मुल्तानी मिट्टी इज़ अ ग्रेट क्लेंजर जो कि आपके बालों को किसी भी प्रकार से परेशान नहीं करता। तो जैसे ही आप इन सभी पाउडर्स को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, आपका बेसिक हेयर मास्क बनकर रेडी हो चुका है। इसको आप एक कंटेनर में पलट लेंगे, क्योंकि मेरे को, मैंने बहुत थोड़ा सा अमाउंट बनाया है और मैं बहुत जल्दी इसको इस्तेमाल भी कर लूँगी, इसीलिए मैंने एक वुडन कंटेनर में रखा है। अगर आप ज़्यादा बना रहे हैं, प्रोपोर्शनेटली सारी चीज़ों को बढ़ा लीजिए और एक एयर टाइट कंटेनर में ही इसको रखिए, वरना इसके ख़राब होने की संभावनाएं हैं। हमने ऐसा मिक्स यूज़ किया है जिसमें ऑयल सिक्रीट किया है, इसीलिए प्लीज़ यूज़ अ, अ, क्या कहते हैं, air tight container only. Done. इसके बाद मैंने अप्रॉक्सीमेटली एक बड़ा चम्मच यहाँ पर इस कंटेनर में रहने दिया है और ये आपको इसी तरह से जब भी आपको इस्तेमाल करना है आपको एक बड़ा चम्मच इसमें से लेना है और इसमें आपको अब पेस्ट बनाना है ना इसका, या तो आप प्लेन वाटर का इस्तेमाल कीजिए, डिस्टिल्ड वाटर का, जहाँ हार्ड वाटर आता है प्लीज़ मेक श्योर कि आप गुलाब जल का इस्तेमाल करें, क्योंकि एक हाईली डिस्टिल्ड वाटर होता है और आपके बालों में किसी भी सॉल्ट की वजह से परेशानी नहीं करता है। तो आप ये ले सकते हैं। अगर आपके बालों में कंडीशनिंग की भी परेशानी रहती है, यहाँ दही मिला लीजिए, जी हाँ, बहुत अच्छी कंडीशनिंग भी हो जाएगी। एक पन दो काज कहने का मतलब है, राइट। तो ये भी आप ले सकते हैं। अच्छे से मिला लीजिए और आपका हेयर मास्क बनकर रेडी हो चुका है। अप्रॉक्सीमेटली 15-20 मिनट्स रुक जाइए, क्योंकि ड्राइड पाउडर से थोड़ा सा अपना इन्फ्यूजन में वक्त लेते हैं। 10-15 मिनट्स के बाद आपका ये मास्क बनकर रेडी हो चुका है। मैंने यहाँ पर हल्का हल्का ऑयलिंग ऑलरेडी कर रखी है। कहने का तात्पर्य है कि अगर आपने ऑयलिंग कर रखी है तो भी आप इस मास्क का एप्लीकेशन कर सकते हैं। लेकिन माय ब्यूटीफुल पीपल, एप्लीकेशन को समझाने से पहले मैं आप सभी से कहना चाहती हूँ, अगर आप कोई ऐसे जन हैं जिनको हल्का सा भी ग्रैनुअल बालों में दिख गया तो बिल्कुल बेकार Remedy है, हम नहीं कर सकते, या फिर आप ऐसे हैं कि आपको बाल धोने में बहुत परेशानी होती है, भाई हम इतनी अच्छे से थॉरली वॉश नहीं कर सकते, या फिर वो लोग जिनको you know खुजली होने लग जाती है पाउडर के एप्लीकेशन से, या कोई भी ऐसा जना जिसको अ, मतलब धोने के बाद बिल्कुल साफ सुथरे बाल चाहिए, वरना तो बिल्कुल बेकार Remedy है, सब कुछ गंदा है। अगर आप इनमें से किसी भी कैटेगरी में आते हैं तो भगवान के लिए इस पूरे के पूरे ब्लेंड में आप पानी मिलाइए और इसको छान लीजिए, ठीक है। कितना पानी वो कंसिस्टेंसी आप डिसाइड कर सकते हैं कितनी आपको चाहिए, और अच्छे से कपड़े की मदद से छानिए ताकि सारे न्यूट्रिएंट्स हमें अलग से मिल जाएं, और सिर्फ उसी पानी का आप एप्लीकेशन स्प्रे से या जैसे भी आप कंफर्टेबल हैं पूरे स्कैल्प पर करिए। लेंथ पर इसका कोई यूज़ नहीं है, मतलब कर सकते हैं, कोई हार्म नहीं है डेफिनेटली, लेकिन अल्टीमेटली हमारी जो कार्ट्रिज है वो हमारे roots में है, तो वहीं पर हम फोकस करेंगे और वहीं पर एप्लीकेशन करेंगे। मैं इनमें से किसी कैटेगरी में नहीं आती हूँ, मुझे हल्के हल्के ग्रैनुल्स बालों में आ भी जाएं तो नो वरीज, बाल सूखते हैं, जैसे ही आप कंघी करेंगे सब झड़ जाएगा, कोई परेशानी नहीं है। लेकिन अगर ऑब्वियसली आप ऑफिस जा रहे हैं, आप घर में मम्मा है, सो मेनी अदर थिंग्स नहीं अलाउ करते हैं, तो प्लीज़ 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 छान लीजिए और फिर इस्तेमाल कीजिए। पूरे के पूरे न्यूट्रिएंट्स मिलेंगे, पूरा पोषण मिलेगा, बस ग्रैन्यूल्स नहीं मिलेंगे। इसीलिए आपको एक स्टेप और करना पड़ेगा बस छानने का, ठीक है। ऑब्वियसली बेसिक आपको बालों को थोड़ा बहुत तो सुलझाना चाहिए किसी भी Remedy से पहले, तो वो मैंने हल्का सा ब्रॉड टूथ कोम से सुलझा लिया, पार्टीशन किया कॉटन की मदद से, सिर्फ roots पर, nowhere else, just roots. Roots पर अच्छे से लगा लेने के बाद पूरा प्रॉपर पूरे स्कैल्प पर लगाना है, ये नहीं यहाँ लगा लिया यहाँ छूट गया, ऐसे नहीं करना, पूरा अच्छे से हर फॉलिकल को देना है। और उसके बाद बालों को अच्छे से घुमाकर बांध दीजिए। ऑब्वियसली वो you know झड़ेगा एंड समथिंग, तो वो चीज़ आपको परेशान ना करे, इसीलिए आप शावर कैप पहन लीजिए।
It's very important क्योंकि वो अकड़ेगा नहीं, सूखेगा नहीं और वो झड़ेगा भी नहीं, तो कोई परेशानी ऐसा आपको नहीं होगी। इसको अपने बालों में आप रहने देंगे somewhere around 20 minutes to 30 minutes, sufficient time. आधा घंटा अपने बालों में अच्छे से रख लेने के बाद अब आप अपने बालों को अच्छे से वॉश करेंगे। इसमें मुल्तानी मिट्टी है तो काफ़ी स्लिपरी होगा और काफ़ी आसानी से आपके बाल धुल जाएंगे। पर क्योंकि अगर आपने ऑयलिंग की हुई है और अगर आप चाहते हैं कि नहीं थोड़ा थोड़ा सा तो चाहिए यार स्लिपरीनेस, और तो आप दो काम कर सकते हैं। एक, आप मुल्तानी मिट्टी का रेशो बढ़ा दीजिए ताकि जब आप इसको वॉश करेंगे ना तो स्लिपरीनेस ज़्यादा रहेगा और शैम्पू का फील आएगा तो आपको अच्छे से वॉश कर पाएंगे। नंबर टू, आप DIY shampoo prepare कीजिए। मैंने दो आपके साथ शेयर किए हैं, अगर आपके पास कोई और विकल्प मौजूद है वो आप इस्तेमाल कीजिए, लेकिन DIY shampoo ही यूज़ कीजिए। अगर आप केमिकल बेस्ड शैम्पू यूज़ करते हैं तो हमारा पूरा जो ध्येय है ना इस पूरे एक्सरसाइज का वो डाइल्यूट हो जाता है, तो प्लीज़ ये मत कीजिए। आपको किसी भी प्रकार का chemical, not even shampoo, use नहीं करना जब तक कि आप इस पूरे प्रोसेस को कर रहे हैं। रिजल्ट्स मिल जाएंगे, आप खुश हो जाएंगे, उसके बाद आप डिसाइड कीजिए करना है कि नहीं करना है। बट जब तक एज अ Remedy इसको फॉलो कर रहे हैं, no shampoo, DIY shampoo use कीजिए। अगर कोई Herbal Shampoo पे आप जाना चाहते हैं, I would say go for सतरीठा। बहुत सारी चीज़ों में, बहुत सारे ब्रांड्स में आपको सतरीठा मिल जाता है and it is nothing but रीठा का सत, which is very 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 basic shampoo. It is a plant based shampoo. हल्का सा लगाया, वॉश ऑफ, सिंपल। इसके बाद क्योंकि आप Herbal Shampoo यूज कर रहे हैं, आप मुल्तानी मिट्टी का इस्तेमाल कर रहे हैं, बाल थोड़े से ड्राई हो जाते हैं, डेफिनेटली हो जाते हैं। तो जब आप बालों को धो लें, ये तेल मैंने आपके साथ प्रिपेयर किया था, याद आया, आंवला ऑयल, जो कि मैंने कहा था कि बालों को काला करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो आप इस तेल का भी you know preparation कीजिए, लीजिए और अपने बालों में अच्छे से लगा लीजिए। आप लोग बोलेंगे इतना सब कुछ करा रहे हो फिर बाल, देखिए भाई ये सारी चीज़ें रिजल्ट्स डेफिनेटली देती हैं अगर आप इनके प्रति डिवोशन रखते हैं, अगर आप इनके प्रति ट्रू रहते हैं, एग्जैक्टली ऐसे ही करते हैं। अगर आपने चीटिंग करी तो फिर कोई रिजल्ट नहीं मिलेगा, साफ और सुथरी सी बात है। आपके लिए भी ये पूरा का पूरा कॉम्बो है, आपको मास्क मिल रहा है, आपको DIY shampoo बनाना है और आपको ऑयल भी अपना खुद का बनाना है। ये तीनों चीज़ों को बना के रख दीजिए। I am pretty sure आपके बाल वापस से वही Natural कलर जो आपके बालों का है उसको अचीव कर लेंगे और आप बहुत खुश हो जाएंगे। इन सभी चीज़ों को बता लेने के बावजूद मैं अपने पूरे परिवार से कहना चाहूँगी कि कुछ Natural प्रोसेसेस ऐसे हैं जो कि हमारी एज से जुड़े हुए हैं, इसीलिए इनके प्रति नकारात्मकता रखना कहीं की भी समझदारी नहीं है। अगर आपके बाल सफ़ेद हो रहे हैं, उम्र का तकाजा है, तो प्लीज़ इसको एक्सेप्ट कीजिए। आप हेना का एप्लीकेशन कर सकते हैं, आप इंडिगो पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं थोड़ी सी डार्कनेस के लिए, बट इन चीज़ों की वजह से हीन भावना अपने अंदर लेकर आना ऐसा बिल्कुल नहीं करना, बिल्कुल भी नहीं। आप बहुत यूनिक हैं, आप बहुत पावरफुल हैं, ये सब चीज़ें आपको डिफाइन नहीं करती हैं, कैसे समझेंगे आप? तो प्लीज़ अगर प्री मेच्योर grey hair है तो इसको फॉलो कीजिए। अगर अभी रिसेंटली grey hair आए हैं, मतलब शुरू हुए हैं या कुछ ही समय हुआ है, तो भी फॉलो कीजिए। अगर बहुत लंबे समय से आपके बाल वाइट हो चुके हैं तो ट्राई कर सकते हैं, ये बहुत न्यूट्रिटिव है, लेकिन ये Remedy आपको प्रॉमिस नहीं करती कि वापस आ जाएगा। आ भी सकता है अगर आप पॉजिटिवली करें। Everything is possible in every age, so give it a try for yourself. और जब रिजल्ट मिले तो क्या करना है, वापस जाके हमारे साथ इसे वीडियो में शेयर करना है दैट मैजिक हो गया, और हम भी उस मैजिक को देखने के लिए यहाँ डेफिनेटली आएंगे। So please be a part of Preityprerna family और हम सबके साथ अपने रिजल्ट शेयर कीजिएगा। मैं आप सभी से मिलती हूँ अपनी अगले वीडियो में with something magical for your hair, skin and health. तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, खुश रहिए और Preityprerna के सभी चैनल से जुड़े रहिए। I love you all, take really good care of yourself. ये भी सारे वाइट हो जाएंगे, सारे के सारे वाइट हो जाएंगे। So please, no one is invincible here. अच्छे लगेंगे वाइट ना, ऐसे सोचो इतने ही हैवी रहे और फिर वाइट हो जाए सारे, वो भी इंजॉय करेंगे।